हल्दी इंडियन और साउटीस्ट एजियन फूड में बहुत पॉपिलर है भारत देश में शायद ही ऐसा कोई घर होगा जहां हल्दी का इस्तमाल नहीं होता हल्दी का इस्तमाल हम कुकिंग में उसके फ्लेवर और उसके खुबसूरत रंग के लिए करते हैं पर आपको पता है कि हल्दी के अंदर की इंग्रीडियन उसका नाम है कर्किमिन कर्किमिन की वज़ा से जो हल्दी है उसकी मेडिसिनल प्रॉपपर्टीस बर जाती है हल्दी anti-inflammatory है, antibacterial है और साथी साथ और भी बहुत सारी problems का solution है हल्दी अब बाहर के देशों में भी बहुत popular हो रही है हमारे देश से हल्दी का बहुत export होता है लालच की वज़ा से हल्दी में बहुत मिलावट भी हो रही है और आपको पता है कि जो सबसे common ingredient है जो मिलावट के लिए हल्दी में इस्तमाल होता है वो है yellow chalk powder हल्दी में मिलावट कर दी जाती है और जो curcumin extract किया जाता है उसे महंगे दामों पे दवाईयों की दुकान पे अलग से बेचा जाता है अगर आप जानना चाहते हैं कि जो आप किचिन में हल्दी इस्तमाल कर रहे हैं उसमें curcumin कितना है वो आप आसानी से कर सकते हैं आप किसी भी अपनी local food lab में थोड़ी सी हल्दी का sample दे दीजिए और आपको पता चल जाएगा या फिर आप ऐसा कोई local source छूंडिये जहां पे curcumin extract नहीं होता जहां पे वो अपनी हल्दी खुद उगाते हैं और खुद अपनी हल्दी powder बनाते हैं जैसे कि हम people farm पे करते हैं